Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको Peter Pan collar baby top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने सिर्फ आधा मीटर रेयन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके बिछाना है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 22 इंच की रखी है। ये 21 इंच की हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से हमें शोल्डर के लिए 6 इंच पर निशान लगाना है। शोल्डर के लिए हम 6 इंच पर निशान लगाएंगे और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें 6 इंच पर ही निशान लगाना है। 6 इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें 2 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 9 इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके 2 इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें 1.5 इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए 1 इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी ऊपर से एक निशान हम 12 इंच पर लगाएंगे कमर की चौड़ाई के लिए। यहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की कमर का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें 2 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 8 इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके 2 इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी नीचे से हमें बेबी की हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें 2 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 9.5 इंच पर निशान लगाया है। अभी दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए 2.5 इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हमें 2.5 इंच लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें 1 इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें 3.5 इंच पर निशान लगाना है। और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने फ्रंट नेक की भी कटिंग कर दी है। अभी हम बैक पार्ट में कट लगाने वाले हैं क्योंकि ये हमारा पीछे से बंद गला रहेगा। तो बंद वाली साइड से हमें चार या फिर पाँच इंच पर एक निशान लगाते हुए इसमें एक कट लगा देना है। तो देखिए इस तरह से मैंने कट लगा दिया है। अभी हमें इसी शेप की एक स्ट्रिप कट कर लेनी है। तो पहले पट्टी को हम तीनों साइड से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो पट्टी की जो तीनों साइड की बॉर्डर है उसे हम एक बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे तीनों ही साइड से। उसके बाद हमें इस पट्टी को जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसके ऊपर रखना है। तो बैक का पार्ट हमें सीधा ही रखना है और पट्टी को हम उल्टा रखेंगे। उसके बाद इसके वी शेप में हमें सिलाई लगाकर पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देना है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। बाद में हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी बैक वाले पार्ट को हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर फ्रंट का पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी पहले हम इसका आर्म होल बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टी ली हुई है। तो पट्टी को सीधी साइड से ही आर्म होल के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे और इसी तरह से दूसरी साइड का जो आर्म होल है उसके ऊपर भी हमें पट्टी को रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देना है। तो देखिए मैंने आर्म होल के ऊपर पट्टी को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी हम पहले इसका कॉलर कट कर लेंगे। उसके लिए ये जो हमारा टॉप का पार्ट है उसे हमें इस तरह से बैक साइड से पकड़ते हुए फोल्ड कर लेना है। ऐसे हमें नेक को डबल फोल्ड कर लेना है। अभी ये मैंने ये एक्स्ट्रा पट्टी ली हुई है, तो ये मैंने दो पट्टियाँ कट की हुई है। इसे मैंने इस तरह से एक दूसरे के ऊपर रखा है। अभी इसे हम एक बार फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारी फोर फोल्ड हो जाएगी। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है, बाकी तीनों साइड इसकी खुली हुई है। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें इसी तरह से फोल्ड करना है। उसके बाद जो हमने टॉप वाले फैब्रिक को फोल्ड किया था वो हमें इस तरह से बंद वाली साइड के ऊपर रखना है। तो ध्यान रहे जो हमारा राउंड वाला पार्ट है वो बंद वाली साइड से ही मिलना चाहिए और एक इंच हमें दोनों साइड से इस तरह से एक्स्ट्रा रखना है और राउंड वाला शेप हमें ड्रॉ कर लेना है। तो ध्यान रहे एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा ही हमें लेना होगा और इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हम कॉलर की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो कॉलर की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि दोनों साइड से ये हमारा आधा आधा इंच सिलाई मार्जिन में चला जाएगा तो ये दो इंच का रेडी होगा। तो इसलिए हमें तीन इंच की चौड़ाई लेनी है। तो पूरे राउंड में हमें तीन इंच पर निशान लगाते जाना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। जो बीच वाला हमने राउंड शेप ड्रॉ किया है बिल्कुल उसी के बराबर हमें इस तरह से तीन इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी इसे हमें कट कर देना है।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसे एक साइड से कट करेंगे क्योंकि बैक पार्ट में हमने कट लगाया है, इसलिए हमें इस पट्टी को एक साइड से कट कर लेना है। अभी जो एक साइड इसकी बंद वाली साइड है वहाँ पर हम इसमें Peter Pan कॉलर का शेप ड्रॉ करेंगे। तो नीचे वाली साइड से हमें एक इंच पर निशान लगाना है और ऊपर से हमें इसमें इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। आप चाहे तो जैसे थंबनेल में दिखाया है उस तरह से सीधी लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये हमारा स्ट्रेट कॉलर बनेगा, लेकिन मैं इसमें Peter Pan कॉलर बना रही हूँ, इसलिए हमें इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से हमारा शेप आएगा। अभी हमें इसे कट कर लेना है। तो आप चाहे तो इसे स्ट्रेट भी कट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे राउंड में यानी कि Peter Pan कॉलर शेप में कट करने वाली हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसे खोल देंगे। तो ये बीच में थोड़ा सा जॉइंट है, उसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो इस तरह से हमारी ये चार पट्टियाँ कट हुई है। दोनों साइड के लिए हमारी दो दो पट्टियाँ कट हुई है। अभी एक पट्टी को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरी पट्टी को हम उल्टा रखेंगे। तो इस तरह से हम पहले इसमें जॉइंट लगाएंगे। तो एक पट्टी को सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरी पट्टी को हम उल्टा रखेंगे और जहाँ से इसका राउंड वाला शेप है वहीं से हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो बाहर की तरफ ही हमें सिलाई लगानी है, अंदर की तरफ हम सिलाई नहीं लगाएंगे। इसी तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और इसी तरह से दूसरी पट्टी को भी हम एक पट्टी को सीधा रखेंगे और दूसरी पट्टी को उल्टा रखेंगे और इसके राउंड वाले शेप में हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो अंदर से इसकी खुली हुई साइड है वहाँ से हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है और पलटने के बाद हमें इसके ऊपर अच्छे से कवर सिलाई लगा देनी है। इसके कोने को भी हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है और दूसरी पट्टी में भी हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे और इसे भी सीधी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद हम इसके ऊपर भी कवर सिलाई लगाकर इसे सेट कर लेंगे। तो देखिए मैंने कवर सिलाई लगाकर इसे सेट कर लिया है। तो मेरी पहले वाली जो पट्टियाँ थी वो बहुत ही सिंपल लग रही थी, इसलिए मैंने ये दूसरी पट्टियों को कट करके इसे रेडी किया हुआ है और अंदर से भी मैंने इसमें सिलाई लगा दी है पलटने के बाद। अभी हम इसे टॉप पार्ट के ऊपर अटैच करेंगे। तो पहले हम सेंटर में एक निशान लगा लेंगे, बिल्कुल सेंटर में हमें एक निशान लगा लेना है। उसके बाद जो हमारा कॉलर है उसे हमें सीधी साइड से ही रखना है। जो हमने सेंटर में निशान लगाया है वहीं तक हमें कॉलर को रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो ध्यान रहे जो राउंड वाला पार्ट हमने कट किया था वो सेंटर में ही यानी कि आगे की साइड ही होना चाहिए। और इसी तरह से दूसरी साइड की पट्टी को भी हम इस तरह से रखते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमें पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है दोनों साइड की कॉलर को रखते हुए।
तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगाकर कॉलर को अटैच कर लिया है। अभी हम इसके ऊपर तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो पहले पट्टी जो बॉर्डर है उसे हमें फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हमें पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। इस तरह से तिरछी पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में सिलाई लगाएंगे और दूसरी साइड पर भी एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे और इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे और पट्टी को अंदर की साइड पर पलट देंगे। तो पहले पट्टी को नीचे की तरफ इस तरह से करते हुए हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम पट्टी को उल्टी साइड पर पलटेंगे। तो ये पट्टी हमारी कॉलर के नीचे दब जाएगी और इसके ऊपर हमारी सिलाई भी विजिबल नहीं होगी कॉलर के ऊपर। तो देखिए इस तरह से मैंने पट्टी को पलट दिया है। अभी टॉप पार्ट को हम उल्टा कर लेंगे और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी दो इंच का गैप रखते हुए हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ही हमारा Peter Pan कॉलर टॉप बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।